Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे H2 blockers drug के बारे में। तो यहाँ पे जो आप टाइटल स्लाइड के अंदर जो देख रहे हैं कि Famotidine के टैबलेट्स यहाँ पे आप देख रहे हैं, Cimetidine का ये जो टैबलेट्स देख सकते हैं, Ranitidine है और Nizatidine के ये कैप्सूल्स वगैरह आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये सभी मेडिकेशंस को हम H2 blockers drug कहते हैं। तो इसकी हम डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी करेंगे आज के VIDEO LECTURE में और जानेंगे ये मेडिकेशंस के BASIC USE वगैरह क्या होते हैं, उनके SIDE EFFECTS क्या होते हैं, फिर कौन से अलग-अलग डायरेक्शंस होते हैं ये मेडिकेशंस को यूज़ करने के लिए और कौन सी कंडीशन के अंदर ये कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में है और साथ ही जानेंगे कि ये मेडिसिन्स के DOSE वगैरह क्या होते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और सीखते हैं H2 blockers drugs के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो disease and medicine related course भी अब PharmaRocks के ऐप ऊपर अवेलेबल है कि जहां पे आप सभी मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर्स जो है वो एक्सेस कर पाओगे और साथ ही साथ जो अलग-अलग डिसीज और उनके ट्रीटमेंट के बारे में भी आप जान पाएंगे। तो वहाँ पे आप पीडीएफ एंड पीपीटीज वगैरह एक्सेस कर सकेंगे PharmaRocks के ऐप ऊपर, तो कि जो अफोर्डेबल प्राइस में ये कोर्स आप एक्सेस कर पाओगे। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए ऐप PharmaRocks. लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझते हैं H2 blockers drugs के बारे में। तो H2 blockers drugs को हम histamine H2 receptor antagonist drugs भी कहते हैं। और ये मेडिकेशन किस तरह से काम करती है, तो ये क्या करती है, जो HISTAMINE H2 RECEPTOR जो होते हैं उनको ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। और ये जो लोकेशन वो रहता है वो है parietal cell of the stomach की। हमारी स्टमक के अंदर रहे जो पेरिएटल सेल की जो, अ, स्टमक एसिड का सिक्रेशंस करने में हेल्प करते हैं और वहाँ पे, अ, मौजूद जो ये H2 receptor होते हैं वो H2 receptor को ब्लॉक करते हैं ये हमारे मेडिकेशन, इसीलिए उनको कहा जाता है H2 blocker drugs. और यहाँ पे H फॉर बनता है हिस्टामाइन, कि histamine H2 receptor antagonist, because ये जो रिसेप्टर्स होते हैं उनकी एक्शन को ये ब्लॉक कर देता है। तो H2 blockers के जो एग्जाम्पल्स हम देखें कि चार popular medications H2 blocker class की, तो एक है Famotidine. तो Famotidine जो है वो यूजुअली 400 मिलीग्राम के, अ, 40 मिलीग्राम के जो DOSE में अवेलेबल होती है। कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Famotidine के जो टैबलेट्स और इसकी स्ट्रेंथ है 40 मिलीग्राम। और ये जो है वो यूजुअली दिन में एक बार या फिर दो बार ली जाती है एज पर द डायरेक्शन. फिर सेकंड हम देखें तो वो है Cimetidine. तो Cimetidine का जो हम DOSE देखें तो वो है 200 मिलीग्राम। तो 200 मिलीग्राम इसका ये बेसिक DOSE रहता है कि जो लोअर DOSE से जब ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है तो पेशेंट जो है वो ये 200 मिलीग्राम का एक टैबलेट जो है वो दिन में एक बार लेते हैं खाना खाने से पहले। फिर तीसरा हम देखें तो Ranitidine है कि यहाँ पे जो आप उसका ब्रांड नेम देख सकते हैं कि एसिलोक 150 करके और Ranitidine के टैबलेट्स अवेलेबल है कि जो इसकी स्ट्रेंथ हम देखें तो 150 मिलीग्राम की टैबलेट आती है ये खासकर। और चौथा हम देखें तो वो है Nizatidine. तो Nizatidine का DOSE रहता है 150 मिलीग्राम। तो H2 blockers के अंदर ये चार अलग अलग ऑप्शंस हमारे पास रहते हैं, एक Famotidine का, Cimetidine, Ranitidine या फिर Nizatidine. अब आगे जो जानना यह है कि H2 receptors क्या है, वो आपके माइंड में सवाल जरूर से होगा। तो H2 receptor जो है वो कहाँ पे होते हैं? तो H2 receptor जो है वो पेरिएटल सेल के अंदर होते हैं हमारे स्टमक के अंदर। कि ये आप देख सकते हैं स्टमक का ल्यूमेन का पोर्शन देख सकते हैं और वहाँ पे मौजूद ये एक पेरिएटल सेल है। अब ये पेरिएटल सेल के पास अलग अलग जो है वो रिसेप्टर्स और आयन चैनल्स जो है वो उसके पास मौजूद होते हैं। जैसे कि यहाँ पे के प्लस चैनल है कि जिसको हम कहेंगे पोटेशियम की चैनल है, फिर H plus K plus A T P S उसके पास पंप है कि जिससे H plus और के प्लस को अच्छे से जो है वो आगे पास करवा सके। तो यहाँ पे एक बेसिक कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ये हिस्टेमाइन रिसेप्टर देख सकते हैं ये जगह पे। तो ये H2 receptors जो है वो हेल्प करते हैं गैस्ट्रिक एसिड के फॉर्मेशन के अंदर। तो यहाँ पे जो आप पूरी एक जो प्रोसेस है वो देख सकते हैं सेल के अंदर जो हो रही कि ये जो हिस्टेमाइन रिसेप्टर है वो ये जो पूरा जो प्रोसेस हो रहा है गैस्ट्रिक एसिड के फॉर्मेशन का कि यहाँ पे गैस्ट्रिक एसिड बन रहा है, तो उसका ये जो पूरा जो पाथवे तैयार होता है ये पाथवे में ये H2 receptor का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़रूरी है। अगर ये H2 receptor यहाँ पे होंगे तो प्रॉपर गैस्ट्रिक एसिड जो है वो हमारे स्टमक के अंदर बनेगा और जो आगे ज़रूरी होता है खाने के, जो हम जो भी कुछ खाना खाते हैं उसके डाइजेशन में ये गैस्ट्रिक एसिड का होना वहाँ पे ज़रूरी है। तो पेरिएटल सेल के अंदर ये जो H2 receptor है वो उनका इम्पोर्टेंट रोल है स्टमक एसिड के प्रोडक्शन के अंदर और उनका जो यहाँ पे स्टमक के अंदर जो सिक्रेशन होता है उसमें ये हेल्प करता है। एंड साथों साथ जो स्टिम्युलेशन होता है गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन का उसमें भी ये हेल्प करता है कि जो हमारे खाने के जो डाइजेशन के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तब आपके माइंड में जो सवाल था उसका डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा कि H2 receptor का रोल क्या है। तो H2 receptor का एक बेसिक रोल एक ही है कि स्टमक एसिड के प्रोडक्शन और उनके सिक्रेशन में हेल्प करते हैं और ये पेरिएटल सेल के अंदर जो है वो मौजूद होते हैं कि जहाँ पे ये स्टमक एसिड के प्रोडक्शन का मेन काम होता है। तो अब जो हमारे जो मेडिकेशंस होते हैं वो ये H2 receptor को ब्लॉक करके अपने एक्शन देते हैं। तो अगर जब किसी को डिसीज़ होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम के रिलेटेड, तो उस वक्त क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर एक्सेसिव एसिड जो है वो प्रोड्यूस होता है। और एक्सेसिव एसिड की यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पेरिएटल सेल ने ये एसिड जो है वो प्रोड्यूस किया है, पर ये जो एसिड आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिसको हम गैस्ट्रिक एसिड कहते हैं, स्टमक एसिड कहते हैं, तो ये एसिड समझो कि काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है कि जितना चाहिए नॉर्मली डाइजेशन के लिए उससे भी बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है। तो उसका मतलब ये हुआ कि आपकी बॉडी के जो ये H2 receptor थे वो उस तरह से काम कर रहे हैं, साथों साथ जो प्रोटॉन पंप्स होते हैं वो इस तरह से काम कर रहे हैं कि गैस्ट्रिक एसिड का जो सिक्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो हमें पता है कि जब एसिड प्रोडक्ट का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा हो जाए तो उसके कारण अलग अलग डिसीज़ होते हैं डाइजेस्टिव ट्रैक के रिलेटेड, जैसे कि GERD का जो प्रॉब्लम होता है कि गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज़ जो हम कहते हैं कि जिसके अंदर ये फूड पाइप के अंदर एसिड जो है वो ऊपर की ओर रिफ्लक्स होता है, because उसकी मात्रा काफ़ी बढ़ जाती है कि स्टमक के अंदर ये एसिड बढ़ जाने के कारण ये जो है वो ऊपर आपके इसोफेगस की ओर जो है वो रिफ्लेक्स करता है और कई बार वो एरिया को डैमेज करता है। दूसरा कि जो एसिड रिफ्लेक्स होना ऊपर की ओर, तीसरा हम देखें तो पेप्टिक अल्सर का प्रॉब्लम होता है और चौथा एसिडिटी का प्रॉब्लम। तो H2 blockers जो है वो यूज़ होते हैं ये सब प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए। तो H2 blockers का जो काम ही है कि जो H2 receptor जो काम करते हैं उनसे और उसकी विपरीत एक्शन देना। कि H2 receptor क्या करते हैं, एक्सेसिव एसिड प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो H2 blocker जो DRUGS है वो H2 receptor को ब्लॉक करके स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो कम कर देंगे, जिससे ये सब प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सके। तो उसके MECHANISM या फिर उसका जो वर्किंग है उसी पर से उसके BASIC USE है कि they are use to treat and prevent problem related to excessive stomach acid production के ऐसे लोगों के अंदर कि जिनके अंदर स्टमक एसिड जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस हो रहा है, कि स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी एक्सेसिव हो रहा है। जैसे कि और एसिडिटी का आपको प्रॉब्लम है कि काफ़ी ज़्यादा एसिड आपके बॉडी के अंदर प्रोड्यूस हो रहा है कि जिससे कारण जो हम कहते हैं एसिडिटी का प्रॉब्लम, तो उसको ठीक करने के लिए या फिर उसको प्रिवेंट करने के लिए भी ये H2 blockers medications prescribe किए जाते हैं। फिर जिनको GERD का प्रॉब्लम है कि अभी जैसे मैंने आपको समझा है कि ये जो एसिड है वो फूड पाइप के अंदर ऊपर की ओर रिफ्लेक्स होता है, पेप्टिक अल्सर डिसीज़ के प्रॉब्लम हुए, समझो कि आपको कि आपके स्टमक के अंदर अल्सर हुआ है कि एक्सेसिव एसिड या फिर वहाँ पे दूसरे रीजंस के कारण एसिड के कारण या फिर दूसरे रीजंस के कारण अल्सर हुआ है, तो उसके हीलिंग के लिए और साथों साथ उसको प्रोटेक्ट करने के लिए और आगे फैलने से रोकने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए ये मेडिकेशंस जो है वो दिए जाते हैं। इनडाइजेशंस के अंदर भी इसको यूज़ की जाती है और साथों साथ डिस्पेप्सिया की जो हम कहते हैं कि अपसेट स्टमक जैसी कंडीशन, तो indigestion, upset stomach, peptic ulcer disease, GERD, acidity के प्रॉब्लम, ये सभी के अंदर ये H two blockers drug जो है वो यूज़ की जाती है। अब समझते हैं उसके MECHANISME की। जैसे अभी हमने जो पाथवे देखा था कि यहाँ पे हिस्टेमाइन रिसेप्टर है और ये, ये पूरा जो चैन है उसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं कि लास्ट में गैस्ट्रिक एसिड का जो ये प्रोडक्शन करते हैं और ये गैस्ट्रिक एसिड हमारे स्टमक के अंदर जो है वो सीक्रेट होता है। तो जब आप ये मेडिकेशंस लेते हैं एच टू ब्लॉकर्स, तो ये मेडिकेशंस क्या करेंगे, ये रिसेप्टर की एक्टिविटी को ही कम्प्लीटली ब्लॉक कर देंगे। अगर समझो कि ये हिस्टेमाइन रिसेप्टर ही नहीं होगा तो ये आगे की जो ये जो प्रोसेस है वो नहीं हो पाएंगे और जिसके कारण ये जो गैस्ट्रिक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो हो जाता है कम। तो ये क्या करते हैं कि receptor blockers act by binding to histamine type two receptor, कि हिस्टेमाइन के जो टाइप टू रिसेप्टर की जिसको हम एच टू रिसेप्टर कहते हैं, कि जो स्पेशली जो पेरिएटल सेल की जो सरफेस होती है वहाँ पे मौजूद होते हैं, तो उनको ब्लॉक कर देगा और इनहिबिट करता है गैस्ट्रिक एसिड का प्रोडक्शन और सिक्रेशन को। अब उसके SIDE EFFECTS भी जानना ज़रूरी है। तो उसके SIDE EFFECTS के तौर पे पर्सन्स को जो है वो कॉन्स्टिपेशन होता है, कुछ लोगों को डायरिया होता है, फिर डिफ़िकल्टी होती है स्लीपिंग में, मतलब कि सोने में कई बार डिफ़िकल्टी होती है, फिर ड्राई माउथ जैसी कंडीशन की, यहाँ पे आप ये जो डायग्राम देख रहे हैं इस तरह से, और ड्राई माउथ जैसा फील करना कि आपका जो गला सूख रहा है या फिर आपके ओरल कैविटी के अंदर आपको सूखापन जैसा महसूस होता है, या फिर जो हम कहते हैं कि सलाइवरी सिक्रेशन जो होती है कि हमारे माउथ के अंदर जो सलाइवा सिक्रेट होती है कि जिससे माउथ के अंदर गीलापन रहता है वो कम हो जाना, जिसको हम ड्राई माउथ कहते हैं एज अ साइड इफेक्ट। तो ये SIDE EFFECTS कई बार देखने को मिलती है एच टू ब्लॉकर्स के कारण कि जब वो काफ़ी हाई DOSE के अंदर कोई यूज़ कर लेता है, एक्सेसिव यूज़ कर लेता है, तो ये साइड इफेक्ट होती है।
फिर कुछ केसेस के अंदर कॉन्स्टिपेशन या फिर कुछ केसेस के अंदर डायरिया, फिर ड्राई स्किन के भी प्रॉब्लम होते हैं कि आपकी जो स्किन है वो ड्राई हो सकती है कि अगर आप उसको एक्सेसिव यूज़ करते हैं हायर DOSE के अंदर। फिर हेडेक जो है वो कि जो सर दर्द होना, ये उनका एक कॉमन साइड इफेक्ट है कि H2 blockers की कोई भी मेडिकेशन आप यूज़ करोगे तो हेडेक जो है वो उनके कॉमन साइड इफेक्ट है। कुछ केसेस के अंदर ईयर रिंगिंग भी देखने को मिलते हैं कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि ईयर्स के अंदर आपको रिंगिंग जैसा होना, ऐसा कुछ पेशेंट्स फील करते हैं H2 blockers के साइड इफेक्ट के तौर पे। तो अगर आपको ऐसे कोई कॉम्प्लिकेटेड SIDE EFFECTS देखने को मिलती है H2 blockers लेने के बाद, तो तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कांटेक्ट करके मेडिकेशन जो है वो चेंज करनी चाहिए। फिर कुछ केसेस के अंदर रनी नोज जैसे भी सिम्टम्स देखने को मिलते हैं एज अ साइड इफेक्ट। तो ये थे अलग अलग side effects H2 blockers drug के। आगे जानते हैं उनके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस। तो कौन से कंडीशंस में ये यूज़ नहीं करनी चाहिए? तो अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी है, हाइपर सेंसिटिविटी है H2 blockers के, मतलब कि ये लेने के बाद आपको कोई रैशेस हो जाते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस जैसी हो जाती है आपकी बॉडी पर, तो H2 blockers को यूज़ ना करें। फिर कोई सीवियर या फिर लाइफ थ्रेटनिंग रिएक्शंस देखने को मिलती है कि जिसको कई बार हम कहते हैं एनाफाइलैक्सिस शॉक जैसा होना, तो ऐसे कंडीशन में भी आप ये H2 blockers को यूज़ ना करें। तो ये दो कंडीशंस के अंदर आपको जो है वो उसको कम्प्लीटली अवॉइड करनी है। अब बात करें कि प्रेगनेंसी के दौरान इसको यूज़ करें या नहीं, तो प्रेगनेंसी के दौरान ये जो मेडिकेशन है वो है सेफ है। प्रेगनेंसी में ये मेडिकेशन सेफ है because H2 blockers जो है वो कैटेगरी बी के अंदर आते हैं, pregnancy category according to the Food and Drug Administration FDA के अकॉर्डिंग टू जो अलग अलग कैटेगरीज होती है प्रेगनेंसी में कौन से मेडिकेशंस यूज़ करनी चाहिए कौन सी नहीं, तो H2 blockers category B के अंदर है, मतलब कि ये जो है वो मेडिकेशन सेफ है प्रेगनेंसी के अंदर लेने के लिए। तो प्रेगनेंसी के अंदर H2 blockers use करने चाहिए बट लोअर DOSE के अंदर की, जैसे Famotidine की हमने बात की थी तो Famotidine जो है वो 400 मिलीग्राम में लेना सही रहेगा। Cimetidine जो है वो तो 200 मिलीग्राम का एक ही टैबलेट, फिर Ranitidine है तो 150 मिलीग्राम का एक टैबलेट, या फिर आप Nizatidine यूज़ करें तो उसको 150 मिलीग्राम, मतलब कि जो उनके लोअर DOSE है वो लोअर DOSE के अंदर ही प्रेगनेंसी के अंदर यूज़ करनी चाहिए जिससे कोई कॉम्प्लिकेशंस वगैरह ना हो। जैसे जैसा क्या कर सकता है कि वो कई बार डायरिया जैसा करवा सकता है या फिर कॉन्स्टिपेशन जैसा हो जाना, तो ये सब प्रॉब्लम्स हो सकते हैं कि अगर आप उसको हायर DOSE में यूज़ करें।
तो डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है वो PHARMAROCKS की ऐप ऊपर अवेलेबल है कि सभी medicine related lecture, disease and इसके ट्रीटमेंट, पीडीएफ एंड पीपीटीज मिल जाएंगी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS Android application on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर आप कोर्स ज्वाइन करने के लिए ये नंबर पे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं 9016312020। So thank you for watching. Access करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.